डिक्टेसिन इस्टार्ट होगी तेन सेकंड बाद इस्टार्ट पांच न्यायाधीशों के वर्तमान सम्वीधान पीठ के विचार के लिए प्राथमिक मुद्धा भारतिय मध्य इस्तता न्यायशास्त्र में कमपनी समु सिध्धान्त की वेद्धता का निर्धारन और मध्यस्तता और सुलह अधिनियम 1996 के तहत कारवाही के लिए इसकी प्रयोजता था विराम इससे पहले क्लोरो नियंत्रन मामले में भारतिय मध्य इस्तता न्यायशास्त्र में कमपनी समु सिध्धान्त को अपनाया और लागू किया गया था जहां सर्वोच्च नयाले की तीन नया दीशों की पीठने उक्त सिध्धान्त को मध्यस्तता और सुलह अधिनियम 1996 की धारा 45 में दावे के माध्यम से या उसके तहत व्याक्यान्स में पढ़ाता विराम Group of Companies डौक्ट्रीन में यह प्रावधान किया गया है कि कमपनियों के एक समु के भीतर एक कमपनी द्वारा किया गया मध्यस्तता समझोता गैर हस्ताक्षर करता संबधों को बाध्य कर सकता है यदि परिस्तितियां ऐसी हैं जो हस्ताक्षर करताओं और गैर हस्ताक्षर करताओं दोनों को बाध्य करने के लिए पक्षों के आपसी इरादे को प्रदर्शित करती है विराम इस सिद्दान्त पर कथित तोर पर इस आधार पर सवाल उठाया गया था कि यहें पार्टी की सवायत्ता अनुबंध की गोपनियता और अलग कानूनी व्यक्तित्व जैसे इस्थापित कानूनी सिद्दान्तों में हस्तक्षेप करता है विराम इसके अलावा सहायक मुद्दे भी थे जैसे की क्या मद्दे स्थता और सुलह अधिनियम 1996 मद्दे स्थता समझोते के लिए एक पक्ष के रूप में गैर हस्ताक्षर करता की अनुमती देता है विराम क्या मद्दे स्थता और सुलह अधिनियम 1996 की धारा साथ पक्षों के आचरण के आधार पर मद्दे स्थता करने के इरादे के निर्धारण की अनुमती देती है और मद्दे स्थता और सुलह अधिनियम 1996 की धारा आठ पैतीस और पैतालीस के तहट आने वाले वाक्यांस के माध्यम से या उसके तहट दावा की व्याख्या विराम पैरा एक निगमित सम्हूं का अलग कानूनी व्यक्तित्व होता है जिसे दोकाधड़ी और ऐसा धरन परिस्तितियों को छोड़ कर नजरंदाज नहीं किया जा सकता है विराम एक मूल कमपनी और उसकी सहायक कमपनी के बीच का अंतर मोलिक है और आरथिक सुवीधा का सहारा लेकर आसानी से संक्षिप्त नहीं किया जा सकता है विराम कानूनी रूप से एक मूल कमपनी के अधिकार और देनदारियों को सहायक कमपनी को हस्तानांतरित नहीं किया जा सकता है और इसके विपरीत जब तक की ऐसा करने के लिए एक मजबूत कानूनी आधार नै हो विराम कामपनियों के समहू के सिदान्त के आवेदन के लिए अंतरनिहित आधार समहू कमपनियों की निगमित एलगाव को बनाए रखने पर निरभर करता है जबकी मध्यस्तता समझोते में गैर हस्ताक्षर करता पक्ष को बांधने के लिए पक्षों के सामान्य इरादे को निरधारित करता है समहू का केवल एक सदश्य मध्यस्तता समझोते पर हस्ताक्षर करता है अन्य सदश्यों के बहिश्कार के लिए क्या गैर हस्ताक्षर करताओं को मध्यस्तता कार्यवाही से बाहर रखा जाना चाहिए भले ही वे उस विवाद में फस गए हो जो मध्यस्तता का विशे है विराम इस चुनोती की प्रतिक्रिया के रूप में मध्यस्तता कानून ने कमपनियों के सम्हुए के सिद्दान्त को विक्सित और अपनाया है ताकि एक गैर हस्ताक्षर करता पक्ष को मध्यस्तता समझोते से बाध्य होने की अनूमती या मजबूर किया जा सके कमपनियों के सम्हुए के सिद्दान्त को अनूबंद व्यवस्था के आसपास की तथ्यात्मक परिस्तितियों का विसलेशन करके पक्षों के इरादों का पता लगाने के लिए लागू किया जाता है विराम अंतर राष्ट्रिये शेत्रादिकार किसी न किसी रूप में एक मध्यस्तता समझोते के लिए एक गैर हस्ताक्षर करता को बाध्य करने के लिए सहमती की ओपचारिक आवशक्ता से परे चले गए हैं विराम एक मध्यस्तता समझोते के लिए एक गैर हस्ताक्षर करता को बाध्य करने का मुद्दा एक तथ्य विसेश्ट सी पहलू है विराम समाप्थ झाल